उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के छोटे से गाउं की रहने वाली सान्या मिर्जा ने NDA की परिक्षा में 149 वी रैंक के साथ फ्लाइंग विंग में दूसरा स्थान प्राप्त किया NDA में मात्र 19 पर्द महिलाओं के लिए आरक्षित है और फ्लाइंग में दो ही सीटे है सब कुछ ठीक रहा तो NDA से पास आउट होकर सान्या देश की पहली मुस्लिम महिला फाइटर पाइलिट बन सकती है सान्या के पिता शाहिद अली मिर्जापुर में टीवी मेकैनिक है सान्या बचपन से ही इंजीनियर बनना चाहती थी मिर्जापुर के छोटे से गाउं जसोवर की रहने वाली सान्या ने प्राइमरी से लेकर दसवी तक की शिक्षा गाउं के ही पंडित चिंतमणी दुबे इंटर कॉलिज से पूरी की UP बोर्ड की परिक्षा में जिला टॉपर भी रही इसके बाद सान्या ने शहर के गुरुनानक गर्ल्स इंटर कॉलिज से बार्वी की पढ़ाई भी पूरी की सान्या NDA ट्रेनिंग के लिए 27 डिसेंबर को फूरे में जॉइन करेंगे उसने कहा कि मैं एंजिनियर बना चाहती थी यारवी में देश की प्रथम महिला पाइटर पाइलेट अवनी चतुरवेदी के बारे में जब उन्होंने जाना तो वो उनकी प्रेणना बन गई और उन्होंने NDA में जाने की थानी वो कहती है मैंने सोचा कि मुझे भी ऐसा ही कुछ करना है जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों खास कर लड़कियों के लिए भी मैं प्रेणना बन सको हमारे समाज में पढ़ाने से ज्यादा शादी के दहेज के लिए परिजन मेहनत करते हैं देश सेवा सिर्फ जजबा नहीं है बल्कि जीवन जीने का एक तरीका है सान्या के पिता शाहित अली ने कहा है कि एक टीवी मेकैनिक समान्य जीवन जीता है बेटी के अंदर टालेंट और लगन को देखा तो लक्ष हासिल करने में उसकी मदद करने लगा हाइ स्कूल में टॉप किया तो लगा कि सान्या कुछ करना चाहती है जिला टॉप करने के बाद NDA में जाने की इच्छा चताई और उसने मुझ से कहा कि वो NDA के रास्ते देश सेवा के लिए जाना चाहती है तो हमने भी उसका पूरा साथ दिया सान्या की मा तबस्व ने कहा कि हमारी बच्ची ने मा के साथ भी गाउं का सम्मान रखा मान सम्मान सपना सब कुछ बूरा कर दिया उसने ये सिर्थ किया कि गाव की बच्ची कुछ भी कर सकती है समस्याय आती हैं लेकिन सफलता मिलने के बाद जब कुछ उसके सामने छोटा हो जाता है लोग आपकी काम्याबी को याद रखते हैं सान्या ने बताया कि CBSC, ICSC ही नहीं UP Board के विद्यार की भी NDA में जा सकते हैं और ये उसके लिए उसके सपने को पूरा करने जैसा ही है क्योंकि पहली मुस्लिम महिला फाइटर पाइलेट बन वो देश की सेवा करना चाहती है इस वीडियो में इतना ही आप कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताया आपको ये वीडियो कैसा लगा और एसी देश-दुनिया की सभी खबरों के लिए जुड़े रहे हैं जनसत्ता के साथ शुक्रिया